खबरें विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पेरिस पैरालंपिक में रिकॉर्ड प्रदर्शन करके स्वदेश लौटे पैरा खिलाड़ियों से मुलाकात की। PM Modi से मुलाकात के दौरान पैरा खिलाड़ियों ने खेलों से जुड़े अपने अनुभव साझा किए। PM Modi ने खिलाड़ियों को उनकी सफलता के लिए बधाई दी।
बाकी लोगों के लिए आप पीएम का मतलब होता है कि प्राइम मिनिस्टर, और हमारे हम सब के लिए आप पीएम का मतलब है परम मित्र।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पेरिस पैरालंपिक में शानदार प्रदर्शन करने वाले भारतीय पैरा खिलाड़ियों से मुलाकात की। PM Modi ने इस मौके पर खिलाड़ियों को उनकी सफलता के लिए बधाई भी दी। तो वहीं खिलाड़ियों ने PM Modi को खास उपहार दिए। पैरालंपिक खिलाड़ियों के साथ बातचीत में PM Modi ने कहा कि वे चाहते हैं कि समाज में दिव्यांगों के प्रति देखने का दृष्टिकोण बदले। पीएम ने कहा कि आज जरूरत है दिव्यांगों के प्रति सम्मान के भाव से देखने का, न कि दया भाव से।
मैं चाहता हूँ कि इस खेल में और लोग आए, अधिक मेडल आए, वो तो बात अच्छी है, होना भी चाहिए। लेकिन मैं आप लोगों के माध्यम से देश में एक कल्चर पैदा करना चाहता हूँ। वो कल्चर ये है कि देश के हर नागरिक को समाज में जिनके जीवन में इस प्रकार की कठिनाई है, जो हमारे दिव्यांगजन है, उनकी तरफ देखने का दृष्टिकोण बदले। वे उनके प्रति सम्मान के भाव से देखें, दया भाव से नहीं, वो हमें मंजूर नहीं है। दया भाव नहीं चाहिए, सम्मान से देखे, मैं तुमसे कम नहीं हूँ। ये मिजाज मुझे देश में पैदा करना है।
PM Modi ने कहा कि पैरा एथलीट आज समाज के मन को बदलने का काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि पैरा खिलाड़ी सिर्फ मेडल नहीं बल्कि माहौल बदलने का भी काम कर रहे हैं।
तो आप जो ये कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं वो एक पूरे समाज के मन को बदलने का आपका कंट्रीब्यूशन है। सिर्फ मेडल नहीं, मेडल से ज्यादा आप माहौल बदल रहे हैं। हर दिव्यांग जन के मन में आप एक विश्वास पैदा कर रहे हैं कि हम भी कुछ कम नहीं है। और मैं मानता हूं कि हमने इस चीज को उसी रूप में करना है। आखिरकार मेडल, मेडल की संख्या आजकल तो युग ही ऐसा है कि इन चीजों को काउंट किया ही जाता है। लेकिन 140 करोड़ का देश आज जिस जज्बे के साथ खड़ा हुआ है, खेलने के लिए नहीं जीतने के लिए जा रहे हैं।
मैं एक पार्टिसिपेंट हूँ ऐसा नहीं है, मैं एक परफॉर्मर हूँ। ये जो मिजाज है ना, वो देश की ताकत बनता है और आप देश की उस ताकत में नई ऊर्जा भरते हैं।
लगातार दो ओलंपिक खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाले भाला फेंक खिलाड़ी सुमित अंतिल ने PM Modi को पैरा खेलों में उनके सहयोग के लिए धन्यवाद किया।
मेरे को अभी भी याद है सर, जब टोक्यो में गोल्ड लेके आए तो आपने प्रॉमिस लिया था कि ऐसे ऐसे दो गोल्ड और चाहिए मेरे को। <laughs> तो ये दूसरा सर आपके लिए है।
पैरालंपियन शरद कुमार ने कहा कि आज दुनिया में भारत के पैरा एथलीटों का दबदबा है और ये आज पीएम के सपोर्ट की वजह से ही संभव हो पाया है।
जब से पैरा मूवमेंट स्टार्ट हुआ है मैं तब से जुड़ा हुआ इससे, और आज जिस लेवल पे सारे एथलीट्स हैं, मुझे खुद प्राउड फीलिंग होता है इन सबको, जिस तरह सब जाते हैं, कोचेज, फिजियोथेरेपिस्ट, सब एक टीम। जब अब हम लोग बाहर जाते हैं तो इंडिया को अब ऐसे लोग देख रहे हैं कि ये पहले सोचते थे ये आगे आ सकते हैं, लेकिन अब पैरा में इन्होंने कैटेगराइज कर दिया कि स्पोर्ट इंडिया एक स्पोर्टिंग नेशन ऑलरेडी है। और, और सर ये ऑफ कोर्स साई की सबसे पहले अहमियत से स्टार्ट हुआ और, और फिर हम लोग का सपोर्ट स्टाफ आने लग गए और एथलीट्स में भी जिस तरह पॉजिटिविटी आया। और सर मेन तो एक और है, आपसे मिलने और जाने से पहले आप जब सबसे बात करते हो और फिर आने के बाद सबसे मिलते हैं, I think सारे मेडलिस्ट, सारे एथलीट यही सोचते हैं कि हमें यही मौका मिल। सर लोग पैरा को अभी तक अपनाए नहीं जिस तरह आपने अपनाया है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पैरा जूडो में कांस्य पदक विजेता कपिल परमार और उनके कोच से उनके अनुभव साझा किए।
उस दिन तुमने मुझे बताया कि स्टेडियम में से कपिल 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 इतनी आवाज आ रही थी।
जी सर।
तो मैं मेरे कोच की सूचनाएँ सुन नहीं पा रहा था। वो मैं, मैं एक्चुअली एक्सपीरियंस करना चाहता हूँ कैसे आपके कोच कहाँ हैं?
सर।
हाँ, जरा बताइए क्या मुश्किल होता है?
सबसे अहम बात है ब्लाइंड जूडो में कि जो इंस्ट्रक्शन हम लोग बाहर से देते हैं, जो इनको सिखाया जाता है, उसमें हम लोग एक कोडिंग करते हैं कि जब हम जाएँगे तो ये ये बोलेंगे तो तुम्हें ये करना है, क्योंकि वहाँ दिखता तो है नहीं कुछ।
हाँ।
तो उस दिन हमारे सात वा-, दो मैट एरिया थे, एक मैट पे हमारी बाउट चल रही थी फाइट, और दूसरे पे जो है वो फ्रांस की फाइट चल रही थी। और फ्रांस की फाइट में इतना शोर हो रहा था, करीब 15 से 18 हज़ार दर्शक वहाँ थे।
ओ।
तो जिसकी वजह से जब ये सेमीफाइनल खेलने गए तो जो मैं बोल रहा था वो ये नहीं समझ पा रहे थे। और डेफिनेटली क्योंकि सेमीफाइनल का एक प्रेशर था और जो, अ, खिलाड़ी था ईरान का, उससे पहले ये, अ, सेमीफाइनल, अ, फाइनल में एशियाई खेलों में हारे थे, तो यकीनन उसका भी प्रेशर होगा। तो इस वजह से ये उस दिन हमें भारत के लिए गोल्ड मेडल नहीं ला पाए।
पेरिस पैरालंपियन के साथ मुलाकात के दौरान PM modi ने मेंटल हेल्थ कोच राधिका से मेंटल हेल्थ से जुड़ी जानकारी प्राप्त की।
नहीं, आप ये मेंटल हेल्थ को करती हैं तो उसमें क्या-क्या करती हैं?
सर, आ, जो सबकॉन्शियस माइंड है, 90% जो दिमाग होता है उसमें कोई कमज़ोरियां हैं तो उनको चेंज करना, और जो आपकी स्ट्रेंथ है उनको आगे लाना, अपनी पर्सनालिटी से जोड़ना और अपने आप को आगे लेके जाना।
नहीं, कोई इन लोगों का योगा का संबंध, कोई मेडिटेशन का संबंध, ऐसे कोई स्पेसिफिक ट्रेनिंग वगैरह आप लोगों ने करते हैं?
सर, योगा भी है, हमारे टीम में एक योगा, अ, भी कराते थे, तो रोज़ सुबह मेडिटेशन होती थी, रोज़ शाम को जो भी सीखते थे बच्चे वो रोज़ दोहराते थे, मतलब रोज़ मेंटल ट्रेनिंग करते थे अपनी।
हम्म, हम्म।
तो वो टाइम उनका, अ, रेंज पे प्रैक्टिस, उनका योगा से प्रैक्टिस, मतलब टीम में बहुत ऑर्डर रहा सर।
तो दुनिया के बहुत देशों के स्टूडेंट्स, खिलाड़ी होंगे जो योगा मेडिटेशन नहीं जानते होंगे, तो हमारे लोगों का क्वालिटी में क्या फ़र्क पड़ता है?
जी। जी, बहुत फ़र्क पड़ता है, बिकॉज आप अपने अंदर के दिमाग को जब कंट्रोल ले आओ तो आप अपनी गेम को बहुत आगे लेके जा सकते हो।
पेरिस पैरालंपिक में अपना पहला ओलंपिक खेल कर लौटी उत्तराखंड की अमीषा ने पीएम से अपने अनुभव साझा किए।
अ, नमस्ते सर, मेरा नाम अमीषा है और मैं उत्तराखंड से हूँ। ये मेरा पहला पैरालंपिक था और मुझे, मैं बहुत ग्रेटफुल हूँ कि मुझे दो साल में मैंने अपना गेम स्टार्ट किया है, दो साल ही हुए हैं और दो साल में मैंने लाइफ में इतना बड़ा एक्सपीरियंस लिया, मुझे बहुत ज़्यादा कुछ सीखने को मिला। And thank you to my coach जिन्होंने मुझे कॉन्फिडेंस दिया कि मैं कर सकती हूँ, क्योंकि मैं बहुत डरी हुई थी। तो आपने कहा था कि वहाँ लोगों को ऑब्जर्व करना, उनसे सीखना।
आप लोग डरते होंगे, पहले आप डरी थी, अब लोग डरते होंगे।
हाँ। <laughs> तो आपने कहा था कि लोगों को ऑब्जर्व वगैरह करना है, तो मैंने वो भी बहुत किया और बहुत कुछ सीखने को मिला।
परिवार में से क्या रिस्पांस है अब? परिवार के, तुम्हारे फैमिली के लोग क्या कहते हैं?
अब तो फैमिली बहुत खुश है और वो पहले से ही सपोर्ट करती थी, लेकिन अब और ज़्यादा सपोर्ट।
और ज़्यादा दे रहे हैं।
गौरतलब है कि भारतीय दल ने पेरिस में पैरालंपिक अभियान का समापन रिकॉर्ड 29 पदकों के साथ किया था, जिसमें 7 स्वर्ण पदक, 9 रजत और 13 कांस्य पदक शामिल हैं। पैरालंपिक के इतिहास में भारत द्वारा जीते गए 29 पदकों की संख्या अब तक की सबसे अधिक है। Sports desk, DD news.